Hello friends, welcome my channel Manoj EV tech. Friends, आज हम देखेंगे वो जो मेरा hybrid bike है वो चलाते चलाते एक साल हो गया। वो उस एक साल ख़त्म होने के बाद मैं उसका ऊपर एक review वीडियो बनाऊँ बनाता हूँ। अभी उसके बारे में मैं आपको पूरा डिटेल जानकारी दूंगा। जो मेरा पिछला वीडियो है उसमें भी मैं how to make hybrid bike उसमें भी फुल जानकारी दिया दिया था, उसमें जाकर आप देख सकते हैं। उसमें आपको कैसे बाइक बनाना है आपको जानकारी मिल जाएगा। और उसका भी पार्ट वन जो review है वो भी मैं बना चुका हूँ और मेरे चैनल पर अवेलेबल है। अभी मैं पार्ट टू बना रहा हूँ जिसमें आपको एक साल पूरा होने के बाद मेरे को क्या प्रॉब्लम मिला ये सब मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो फ्रेंड्स, उसमें जो मेरे को प्रॉब्लम ज़्यादा कुछ नहीं है। मेरा जो मोटर है, मोटर तो एकदम अच्छा है, मैं उसको आपके बारे में पहला वीडियो में बोल दिया था। ये मेरा कंट्रोलर है, उसको मैं बाहर लगाया हूँ क्योंकि वो हीट हो रहा था और उसका जगह देखिए वो बड़ा हीट एक्सचेंजर है, इसलिए उसको बाहर लगाना चाहिए। इसलिए मैं जब से उसको लगा दिया हूँ बाहर में तो मेरे को अभी हीट का प्रॉब्लम कुछ नहीं आ रहा है। और जो मोटर है वो है hubmotor दो हज़ार वाट bldcmotor, जो मेरे को तीन क्विंटल तक खींच ले, कंपनी ने बोला था कि वो तीन क्विंटल तक खींचेगा, मतलब वजन ले पाएगा, वो भी सही है। वो तीन क्विंटल तक ले लेता है। तीन क्विंटल तो नहीं, लेकिन तीन आदमी बिठाने से आपको आराम से चल जाता है। और कोई और उसमें कोई प्रॉब्लम भी अभी तक आया नहीं, एक साल ख़त्म हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं आया है। और जो मेन चीज़ जो अभी जो प्रॉब्लम है उसमें मेरे को मिल रहा है कि जो मेरा बैटरी है, जो लिथियम आयरन फेरोफॉस्फेट बैटरी में यूज किया हूँ, उसमें प्रॉब्लम आया है। वो एक साल ख़त्म होने के बाद अब मेरे को प्रॉब्लम मिला है। वो जो क्या प्रॉब्लम मिला है मैं आपको इधर दिखाता हूँ। मेरा जो बाइक है जो बैटरी है वो देखिए, lithium ferrophosphate, lithium iron ferrophosphate battery है, सेवेंटी टू वोल्ट थर्टी एच का है। और उसको मैं जब लिया था वो मेरे को माइलेज दे देता था एटी, एटी का, एटी प्लस दे, दे, दे रहा था माइलेज। और अभी उसमें क्या है ना, माइलेज कम हो गया है। अभी पंद्रह दिन हुआ माइलेज कम हो गया। माइलेज कम हो गया क्या मैं बोलता हूँ, उसका जो वोल्टेज है ना, जो हायर कट ऑफ, इधर जो मेरा डिस्प्ले है, इधर मेरा डिस्प्ले है देखिए, उसमें जो मेरे को फुल चार्ज में दिखाता हूँ आपको। देखिए, देखिए जो डिस्प्ले है, डिस्प्ले में देखिए आपको, देखिए कितना वोल्ट दिखा रहा है अभी। अभी देखिए, ध्यान से देखिए, वो अभी मेरे को 80.7 दिखा रहा है और 80 80 परसेंटेज दिखा रहा है। मतलब अभी ए, मेरे बैटरी में वोल्टेज है 80.7 वोल्ट और जब वो फुल चार्ज हो जाएगा तभी वो दिखाता है 83 83 वोल्ट में वो फुल चार्ज होता है। और जब लोअर जब वो डिस्चार्ज हो जाता है तभी ये मेरे को दिखाता है eight seventy sixty nine sixty nine में उसका लोअर कट ऑफ हो जाता है, मतलब पूरा बैटरी ड्रेन हो जाता है। लेकिन वो गलत है, वो जो कंपनी ने मेरे को दिया है वो सही से बैलेंसिंग करके नहीं दिया था, इसलिए वो प्रॉब्लम मेरे को जल्दी मिल गया। मैं उनको भी कंप्लेन दिया हूँ, लेकिन वो अभी तक कोई इशू मेरे को सॉल्व करके नहीं दिए हैं। और सॉल्व करके देंगे तो मैं आपको बोलूँगा। लेकिन थोड़ा बैटरी के बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ। जो बैटरी है वो आपको लिथियम फेरोफॉस्फेट बैटरी जो है उसमें जो नॉमिनल वोल्टेज है 3.2 और जो 72 वोल्ट का बैटरी आप लेंगे तो उसमें आपको लगेगा 23 सीरीज, 23 एस के मतलब 23 सीरीज, मतलब उसमें 23 सीरीज रहता है। जो 23 सीरीज रहेगा वो 23 सीरीज में आपको two point three point two into twenty three करेंगे तो वो, वो होगा 76, मतलब 76 वोल्ट उसमें नॉमिनल वोल्टेज रहेगा। लेकिन आप फुल चार्ज कर दोगे तो वो क्या होगा ना, 3.2 के जगह में वो हो जाएगा three point six, three point six into twenty three करेंगे तो आपको मिलेगा 83, मतलब जो फुल चार्ज होगा वो 83 हो जाएगा। और उसको जब डिस्चार्ज होगा तो एक एक सेल जब डिस्चार्ज हो जाएगा वो हो जाएगा two point eight, two point eight into twenty three करेंगे तो वो आपको मिलेगा 64। 64 मतलब उसका 64 में पूरा ड्रेन होना चाहिए। लेकिन मेरा वही प्रॉब्लम था, वो जो मैं जहाँ से लिया था वो कंपनी का नाम है ग्रीन टेक, वो मेरे को बैलेंसिंग करके नहीं दिया है। सिर्फ ये नहीं, उसके बाद मैं 3-4 बैटरी लाया हूँ, सब में ऐसा प्रॉब्लम है, लेकिन वो बैलेंसिंग करके नहीं दे रहे हैं, वो ऐसे करके बैटरी बना के दे दे रहे हैं जो आपको धीरे धीरे वो प्रॉब्लम आ जाता है। तो अभी क्या हो रहा है, अभी जो 45 भी परसेंट रहता है और 45% दिखाता है मेरा डिस्प्ले में, लेकिन बैटरी पूरा ड्रेन हो जा रहा है। तो उसका बीच में एक दो सीरीज जो, जो फुल नहीं ड्रेन हो रहा था वो धीरे धीरे ज़्यादा बढ़ गया है, तो इसलिए वो उधर से एक जो सीरीज के अंदर वो प्रॉब्लम है वो सीरीज से कट ऑफ हो जा रहा है। तो आपको जहाँ से लेना है आपको बैटरी का वही जानकारी रखना है कि आपका नॉमिनल वोल्टेज क्या है, नॉमिनल वोल्टेज क्या है और उसका हायर मैक्सिमम वोल्टेज क्या है और लोअर कट ऑफ क्या है। मतलब लोअर कट ऑफ जो 72 वोल्ट है मैं बोल दिया हूँ और एक बार आपको बोल देता हूँ, 72 वोल्ट 30 एच ए बैटरी का आपको हायर कट ऑफ आएगा 83 84 ऐसा आएगा। 83 वोल्ट में आपको हायर मतलब बैटरी जब फुल हो जाएगा 84 83 ऐसा रहेगा आपका वोल्टेज। और जब बैटरी ड्रेन हो जाएगा तभी आपको मिलेगा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में आपको फुल ड्रेन हो जाएगा। मतलब आपको 20 वोल्ट का बीच में रहेगा, जो 20 वोल्ट में आपका चलेगा। तो वो 20 वोल्ट रहेगा तो मेरे बैटरी शायद मेरे को 100 का ऊपर माइलेज दे देता था, लेकिन मेरे को एक साल चलाते चलाया एक से एक सौ नहीं गया है, तो प्रॉब्लम ऐसा है। लेकिन वो जो कंपनी है वो पूरा चीटर कंपनी है, लेकिन वो मैं तो उनको कंप्लेन देते देते थक गया, वो मेरे को उसका सॉल्यूशन अभी तक भी करके नहीं दे रहे हैं। और वो एक बैटरी नहीं, मैं उनके पास और भी 3-4 बैटरी लाया हूँ, सब में भी ऐसा प्रॉब्लम है। लेकिन आप जब लेंगे ना तो इंडिया मार्ट से वो लिंक है, वो ग्रीन टेक कंपनी का बैटरी मत लीजिए, मैं आपको अभी से बोल दे रहा हूँ। और वो आप जहाँ से भी लीजिए वही मैक्सिमम वोल्टेज, लोअर वोल्टेज और उसका नॉमिनल वोल्टेज वो देख के लीजिए। और जो हमारा फेरोफॉस्फेट, आयरन फेरोफॉस्फेट में मेनली जो सेल आता है वो F B tech, F B tech company का आप सेल लगाओगे तो अच्छा रहेगा। और जो आपको देखना भी है वो कब से मैन्युफैक्चरिंग हुआ है, मतलब 2021 का आपको लेना है और 21 का लेके भी वो भी देखना है, वो सब आप देख के लोगे तो आपका, आपको प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा। लेकिन शुरुआत में मेरे को इतना पता नहीं था, मैं जब नॉलेज लिया तो मैं देखा कि मैं चीट का शिकार हो चुका हूँ, लेकिन उन लोग को कंप्लेन देते देते मैं थक गया, वो लिए नहीं, अभी तक भी मेरे को सॉल्यूशन करके नहीं दे। उसका कीमत था 42,000, मतलब 42,000 अभी मेरा चूना लगा दिया है वो लोग। फिर भी मैं उसका कोशिश कर रहा हूँ उसको खुद रिपेयरिंग करने के लिए। अभी मेरे पास मशीन अवेलेबल नहीं है, मैं मशीन मंगा रहा हूँ और हो जाएगा तो मैं उसको सॉल्यूशन करूँगा। लेकिन वो सॉल्यूशन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, बड़ा कुछ इशू नहीं है, उसको आप चाहोगे तो सॉल्व कर सकते हो। और मैं जब उसको रिपेयरिंग करूँगा उसका ऊपर भी वीडियो आपको डाल दूँगा। लेकिन आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमको नेक्स्ट वीडियो बनाने में मदद मिलेगा। थैंक यू, जय हिंद।